हेलो हाय, कैसे हैं आप? घर बैठे करें CPCT and ASI की कंप्लीट तैयारी। तो जैसा कि आप लोग जानते हो, डेली हम शाम को क्लास करते हैं five o'clock CPCT and ASI student के लिए। तो जितने भी लोग लाइव हैं जल्दी से कमेंट कर दो और अपनी प्रेजेंस शो कर दो। हेलो हाय सबको गुड इवनिंग। चलिए तो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपने थंबनेल में चेक किया होगा, आज का जो लेक्चर है वो फुल फॉर्म्स या फिर एब्रीविएशन के ऊपर है। यानी आपके एग्ज़ाम में जो फुल फॉर्म्स आती है, file and file extension and full form से लगभग आप दो से तीन क्वेश्चन आती हैं। तो आपका ऑफिशियली ये फुल फॉर्म से भी क्वेश्चन एक तो डेफिनेटली आना ही है। अगर आप मिल के बात करो फुल फॉर्म और फाइल एक्सटेंशन, क्योंकि जो फाइल एक्सटेंशन होते हैं उनको भी फुल फॉर्म होती है। तो कॉमनली अगर बात करो तो इनसे दो से तीन क्वेश्चन आते हैं। तो बहुत ही इजी टॉपिक है और इम्पोर्टेंट क्यों है, क्योंकि इनसे इजीली आप दो से तीन क्वेश्चन आराम से गेट प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा अगर लेक्चर की आप पीडीएफ चाहते हैं तो ज्वाइन करें टेलीग्राम चैनल, इसकी भी लिंक दी हुई है, या फिर ऑलरेडी टेलीग्राम चैनल के यूज़र हैं तो आप simple BSI academy CPCT type करके टेलीग्राम के मेंबर बन सकते हैं। इसका फ़ायदा ये है, इसका फ़ायदा ये है कि काफ़ी स्टूडेंट की डिमांड थी कि सर जो आप लेक्चर क्रिएट करते हैं उसकी पीडीएफ अगर हमें मिल जाए तो हमें रिवीजन में हेल्प करेगा। तो उसी प्रॉब्लम को ध्यान में रखते हुए हमने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन किया, क्रिएट किया है, जिससे सारे स्टूडेंट अब उस चैनल की पीडीएफ को डाउनलोड कर लें और उसका जब इन फ्यूचर उनका एग्ज़ाम आगे जब होगा तो वहाँ पे वो उसका यूज़ एज अ रिवीजन में कर लें। ठीक है, तो अगर आप लेक्चर पीडीएफ चाहिए तो आप इसको ज़रूर डाउनलोड करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले जो student CPCT and ASI की कंप्लीट तैयारी कर रहे हैं या फिर करना चाहते हैं, उनके लिए हमने वीडियो लेक्चर्स और पीडीएफ नोट्स दोनों तैयार किए। अधिक जानकारी के लिए आप हमें WhatsApp कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं या फिर हमारी website W W dot B S I academy dot in visit कर सकते हैं। इसके अलावा कोर्स के कुछ फीचर्स हैं, जैसे आप इसमें आपको प्री रिकॉर्डेड वीडियो क्लासेस मिलेंगी, 300 पेज का पीडीएफ रहेगा, लाइव डाउट सेशन रहेंगे, सभी क्लास जो हिंदी मीडियम स्टूडेंट को ध्यान में रख के बनाई गई हैं, थ्योरी लेक्चर्स मिलेंगे, प्रैक्टिस प्रीवियस पेपर मिलेगा और प्रैक्टिस मिलेगा, दोनों भी इस पर टॉपिक वाइज और एग्ज़ाम बेस्ड भी, यानी एग्ज़ाम बेस्ड पर जो प्रैक्टिस क्वेश्चन आ सकते हैं, रिलेवेंट हो सकते हैं, वो सारी चीज़ें आपको इस कोर्स मॉड्यूल में मिलेंगी। ये टॉपिक लिस्ट है जो आपको कवर किया गया है, थ्योरी आपको वीडियो प्लस पीडीएफ नोट्स में, तो आप जाके जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक्स हैं वहाँ से भी आप हमें सीधा फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, चलिए इसके अलावा लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो फुल फॉर्म का जो टॉपिक है उसको हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के फॉर्म में ही आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं और उसी फॉर्म में अगर हम देखेंगे किसी फुल फॉर्म को तो ईजीली समझना बहुत ईजी होगा। अगर किसी स्टूडेंट को कहीं पर भी डाउट आए तो आप कमेंट कर देना, मैं आपके कमेंट सारे रीड कर रहा हूँ। चलिए क्लास स्टार्ट करें। बिल्कुल यस, फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। भीम स्टैंड फॉर, यानी भीम जो है उसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो चार ऑप्शन अवेलेबल हैं, आप पढ़ सकते हो, मैं आपके लिए हिंट कर देता हूँ। फर्स्ट ऑप्शन है Bharat interface for money, second है Bharat heavy interface for money, Bharat heavy interface money, Bharat high interface for money. तो क्या होगा आंसर? भारत इंटरफेस। बहुत बहुत ही इजी क्वेश्चन है। देखो आपको इजी लग रहा होगा, लेकिन ये सारे क्वेश्चन जो मैंने यार रखे हैं वो आपके एग्ज़ाम में आए हुए हैं, तो बिल्कुल भी मतलब इजीली मत लेना। इसके अलावा कुछ और चीज़ें आप थोड़ा सोच के चलोगे तो और ही, जैसे मैं एग्जांपल के तौर पर, जैसे भारत है, आपने फुल फॉर्म तो कर ली भीम की, लेकिन ये किसने डेवलप किया था, ठीक है, आप जानते हो इसको डेवलप किसने किया था? एन पी सी आई ने किया था, ठीक है। एन पी सी आई की फुल फॉर्म क्या होती है, या फिर भीम ऐप है, इसको इसमें क्या क्या चीज़, कितनी लैंग्वेज में होता है, या फिर इसको क्रिएट कैसे करते, क्रिएट करते हैं तो इसका यूज़ कैसे करते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। जैसे यूज़ के, जैसे हमने ईमेल पढ़ा है, ईमेल हमने क्रिएट करने का मेथड सीख लिया, ईमेल में क्या क्या चीज़ें होती हैं, कैसे कैसे यूज़ होता है, यूज़ जैसे उसमें इनबॉक्स होता है, सेंड होता है, इसी प्रकार भीम में भी वो सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। चलिए तो ये फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। अब हम बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। Question number, what does N P C I, अभी हमने पढ़ा था एन पी सी आई, यानी एन पी सी आई जो भीम को डेवलप किया था एन पी सी आई ने। तो अब बात आती है कि एन पी सी आई का फुल फॉर्म क्या होता है। चार ऑप्शन अवेलेबल हैं। फर्स्ट है national platform corporation of India, second है national payment corporation of India, third है आपका national platform commission of India, national payment commission of India. तो आंसर क्या होगा? नेशनल, पी फॉर क्या होगा? पेमेंट होगा, सी फॉर क्या होगा? कॉपरेशन या फिर कमीशन, क्या होगा? कॉपरेशन। तो आप चेक करिए, यानी option B is the correct answer. देखो जब आप कोई पेमेंट गेटवे क्रिएट करते हो तो उसका कुछ यूज़र आईडी पासवर्ड होता है, उस सारी चीज़ें यूज़र आईडी में क्या होता है, पासवर्ड में क्या होता है, क्योंकि इनसे बेसिक क्वेश्चन बनते हैं। अगर आपको लगता है कि पेमेंट गेटवे पे एक क्लास होनी चाहिए कि क्या-क्या चीज़ें हैं जो हमें पेमेंट गेटवे में याद होनी चाहिए, उनके एग्जाम्पल कौन-कौन से हैं, तो आप कमेंट कर देना, उसकी भी क्लास मैं आपको प्रेजेंट करा दूंगा किसी दिन, ठीक है। चलिए तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, एब्रीविएशन ऑफ यूपीआई। यूपीआई क्या होता है, यानी जो आप भीम बना रहे हो, जो एनपीसीआई ने डेवलप किया था वो किस बेस पे किया था? वो किया था यूपीआई, यानी आपका जो पेमेंट होता है वो किस फॉर्म में होता है। चलिए आंसर करिए, क्या होगा आंसर थर्ड क्वेश्चन का, एब्रीविएशन ऑफ यूपीआई। तो इसका आंसर क्या होगा? यू फॉर क्या होना चाहिए? यूनिफाइड, यूनिक, यू, यूनियन या फिर यूनिफाइड। तो क्या होगा? ई फॉर यूनिफाइड होगा, पी फॉर आप जानते हो क्योंकि पेमेंट गेटवे है तो पेमेंट तो होगा, आई फॉर इंटरफेस है ही, तो आंसर क्या हो जाएगा? Option first is the correct answer. अब जो यूपीआई होता है यानी यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस होता है, अब मेरा क्वेश्चन है आपसे कि अगर आप जैसे एग्जांपल में एक सिंपल से एग्जांपल से बताता हूँ, ठीक है। इंटरनेट में जैसे आपने ईमेल पढ़ा है, ईमेल पढ़ा है, अगर आप किसी व्यक्ति से ईमेल के फॉर्म में जुड़ना चाहते हैं, ईमेल के फॉर्म में, तो आपको सामने वाले का क्या होना चाहिए? जाहिर सी बात है ईमेल होना चाहिए, क्योंकि अगर आप ईमेल करना चाहते हो तो ईमेल पता होना चाहिए, अगर आप फ़ोन लगाना चाहते हो तो फ़ोन होना चाहिए, WhatsApp करना चाहते हो तो WhatsApp होना चाहिए, फेसबुक फेसबुक के लिए उसकी फेसबुक आईडी होनी चाहिए। जब भी आप किसी व्यक्ति से, जबकि फेसबुक किसी नेम से भी सर्च हो जाता है, ऐसा हम जानते हैं। लेकिन मेरा क्वेश्चन है कि यूपीआई है, अगर आप किसी व्यक्ति से, यूपीआई का मतलब क्या है, यानी पेमेंट का, मनी का ट्रांसफ़र करना एक दूसरे से। मेरा क्वेश्चन है आपसे कि अगर हम किसी व्यक्ति को मनी ट्रांसफ़र करते हैं एज अ यूपीआई फॉर्म में, तो वो कौन-कौन से रास्ते हैं, वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिससे एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से जुड़ सकता है। समझ रहे हो? जैसे आपके पास मोबाइल है, मोबाइल है, आप किसी व्यक्ति से उस न, उस व्यक्ति का मोबाइल नंबर भी है, आप उस व्यक्ति से कैसे जुड़ सकते हो? जैसे आप उसको कॉल कर सकते हो, आप उसको अगर WhatsApp है तो WhatsApp कर सकते हो, आप उसको टेक्स्ट मैसेज कर सकते हो। तो इसी प्रकार अगर पेमेंट करना चाहते हैं एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से, तो उस दूसरे व्यक्ति का क्या होना चाहिए? तो फर्स्ट है उसका यूपीआई आईडी हो, यूपीआई आईडी जिसको वीपीए कहते हैं, या फिर उसका क्या होना चाहिए, मोबाइल नंबर हो तो काम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हम मोबाइल नंबर से ही पेमेंट कर सकते हैं, क्योंकि फ़ोन पे बना है, गूगल पे बना है, भीम पे, ये सारे फ़ोन से कनेक्ट हो जाते हैं, सही है ना। थर्ड है यानी यूपीआई हो गया या वी ए, वीपीए हो गया, मोबाइल हो गया। इसके अलावा किसी व्यक्ति को अगर हम मनी ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो थर्ड, जैसे मैंने यहाँ पे वी पे लिख दिया, मोबाइल लिख दिया, और थर्ड में उसका अकाउंट नंबर होना चाहिए। यानी अगर आपके पास यूपीआई है, अगर आपके पास पेमेंट गेटवे है तो किसी व्यक्ति के आप सीधा डायरेक्ट में पैसे भेज सकते हैं। तो ये थर्ड वे है जो हम किसी व्यक्ति के यूपीआई फॉर्म में उससे कनेक्ट लेन देन कर सकते हैं। तो ये बहुत ही कंफ्यूजिंग क्वेश्चन था, आपके एग्जाम में आ सकता है कि वो कौन से मेथड होती हैं जिनसे एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से यूपीआई फॉर्म में कनेक्ट हो सकता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट डज वीपीए। अभी हमने पढ़ा था वीपीए क्या होता है, वीपीए मोबाइल पढ़ा था, अकाउंट नंबर भी जानते हैं, वीपीए क्या होता है। यस, चलिए तो मैं आपको हेल्प करूंगा। ए फॉर क्या होगा, अकाउंट होगा, एड्रेस होगा। तो ए फॉर क्या होगा, कंफ्यूज हो रहा है आपको। चलिए पी फॉर क्या होगा, पी फॉर हेल्प कर देता हूँ, पी फॉर क्या होगा, यस बताइए। We for क्या होगा, वर्चुअल, वेरीफाइड या वेरी, तो वर्चुअल होगा। पी फॉर क्या होगा, पर्सनल, पेमेंट नहीं होगा, पर्सनल होगा। क्यों कि यहाँ पे पेमेंट की बात नहीं कर रहे, उस व्यक्ति की आइडेंटिटी की बात करें, मोबाइल नंबर हो गया, आधार, जो आधार कार्ड हो गया, या फिर अकाउंट नंबर हो गया, तो ये पर्सनल होता है। ए फॉर अकाउंट नहीं होगा क्योंकि अकाउंट नंबर तो हो गया, एड्रेस होगा। यानी ये जिस मोबाइल एक किसी व्यक्ति की आइडेंटिटी होती है और आइडेंटिटी हमेशा एड्रेस से शो होती है, ना कि अकाउंट से। अकाउंट नंबर चीज़ अलग होगी, एड्रेस अलग हो गया। तो आंसर क्या हो जाएगा, virtual, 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 yes yes sorry sorry sorry, V for आपका वेरीफाइड होगा और आपका पी फॉर पर्सनल, यानी option C is the correct answer. ठीक है, चलिए आगे बढ़ें, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यस यस, वीपीए के कुछ एग्जाम्पल होते हैं, जैसे आपका अगर आप कोई अकाउंट बनाते हो वीपीए का, जैसे आपने यूपीआई बनाया तो यूपीआई में एक फ़ोन नंबर से आप ट्रांसफ़र कर सकते हो, आप अकाउंट नंबर से कर सकते हो, या फिर उसकी यूपीआई आईडी जिसको वीपीए बोलते हैं। मैंने यहाँ पर दो एग्जांपल रखे हैं, जैसे एबीसी एट द जो at the rate ICI, यानी अगर आप आईसीआई बैंक के यूज़र हैं तो उसका जो बी वीपीए होगा वो ये होगा, या फिर आप एसबीआई के हैं, या फिर आपका कनेक्शन जो यूपीआई इंटरफेस है उसका कनेक्शन एसबीआई से है, ऑथराइज उसका एसबीआई है, तो उसका यूपीआई आईडी ये होगा। या अपने अकाउंट में जाके जो आपका प्रोफाइल लिस्ट होती है आप वहाँ पर चेक करोगे तो आप कोई भी इंटरफेस यूज़ कर रहे हो, जैसे आप गूगल पे यूज़ कर रहे हो, फ़ोन पे यूज़ कर रहे हो, तो वहाँ पे आपको यूपीआई आईडी या वीपीए आपको दिख जाएगा। तो ये होती है यूपीआई आईडी जिसको हम बोलते हैं, या फिर आ, जो लैंग्वेज में बोले वीपीए होता है। ठीक है, चलिए कहीं पर डाउट आए तो आप कमेंट करिएगा, मैं आपके कमेंट सारे रीड कर रहा हूँ। यस, आगे बढ़ें, अभी तक सारे स्टूडेंट अच्छे आंसर कर रहे हैं। यस, कोशिश करिए आपके आंसर सही होंगे। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन है, in UPI pin payment system, यानी यूपीआई में, यूपीआई जो पेमेंट सिस्टम है, what does UPI stand for, यानी sorry P I N stand for, यानी यूपीआई में जो पिन होता है उसका फुल फॉर्म क्या होता है। हम जानते हैं यूपीआई में जो पिन होता है वो कितने कैरेक्टर का होता है, पता है आपको? फोर टू सिक्स, याद रखना, यानी यूपीआई में जो पिन के कैरेक्टर होते हैं वो फोर टू सिक्स होते हैं, ठीक है। ये बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, आप यूज़ करते होगे जब भी आपका फोर डिजिट का नंबर होगा या सिक्स का हो सकता है, पुराने वर्जन में सिक्स था, अब तो सबके फोर ही आ रहे हैं, ठीक है। चलिए यस, तो पिन का फॉर्म, पिन का क्या होगा? देखो एन फोर तो नंबर है, क्योंकि हर ऑप्शन में नंबर है, आप एलिमिनेट नहीं कर सकते। यस, पी फॉर क्या होगा? पेमेंट या फिर पर्सनल, तो पी फॉर आप पेमेंट नहीं होगा क्योंकि एक आइडेंटिटी है, एक सिक्योरिटी है, तो पर्सनल होगा। और आई फॉर इंटरफेस नहीं होगा, आइडेंटिफिकेशन होगा, यानी option C is the correct है। काफ़ी स्टूडेंट ने कोशिश की, यस कोशिश, देखो जब भी कोई फुल फॉर्म से क्वेश्चन आए तो पहले उस फुल फॉर्म की कुछ लेटर, कुछ कैरेक्टर को पकड़िए जिनका फुल फॉर्म आप आराम से एलिमिनेट कर सकते हैं। यहाँ पे आप पी से पकड़ सकते थे, आई से चेक कर सकते, क्योंकि एन तो कॉमन था चार ऑप्शन में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। I M P S, I M P S का फुल फॉर्म क्या होता है? यस, आई फॉर क्या होगा? आई फॉर डिफरेंट है, पी फॉर डिफरेंट है, सॉरी पी फॉर पेमेंट है, एस फॉर डिफरेंट है, सिस्टम या फिर सर्विस। यस, ये आई फॉर क्या है? आई फॉर इंस्टेंट होगा या इमीडिएट होगा, मतलब दोनों का सेम है, लेकिन जो उसकी फुल फॉर्म है वो डिफरेंट होगी। Yes, I P for payment होगा, एस फॉर सर्विस होगा, यानी इमीडिएट पेमेंट सर्विस होगा। Sorry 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 sorry, yes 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 yes, तो यानी आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी इमीडिएट पेमेंट सर्विस होगा, सिस्टम नहीं होगा, ध्यान रखना आप लोग, ठीक है। और इंस्टेंट देखो, अगर आप इस I am F S, इस I am P S का मतलब निकालो तो इसका यूज़ होता है इंस्टेंट पेमेंट करने के लिए। इसका जो फुल फॉर्म है वो इमीडिएट होगा, इंस्टेंट, ये दोनों का मतलब एक ही है, लेकिन फुल फॉर्म जब ड्राइव हुआ था तो इंस्टेंट नहीं इमीडिएट हुआ था, ठीक है। इसका यूज़ किसके लिए होता है वो भी हम पढ़ते हैं। ये यूपी, मैंने एक पॉइंट लिखा है, UPI is build on the IMPS architecture, यानी यूपीआई जो है किस बेस पे बनाया है, तो वो बेस है, वो आधार है आईएमपीएस, यानी इंस्टेंट जो इमीडिएट पेमेंट सर्विस, यानी इमीडिएट पेमेंट चला जाए, तुरंत चला जाए, बिल्कुल भी वेट ना हो। जैसे बैंक में तुरंत आप अकाउंट में पैसे भेजते हो तो आप आजकल तुरंत जाते हैं, पहले हमें थोड़ा सा वेट करना पड़ता, लेकिन अब तुरंत ही जाता है, इंस्टेंट सीधा इमीडिएट होता है, इंस्टेंट होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Question number E M I stand for, E M I आपने पढ़ा, ई एम आई आपने सुना होगा, उसकी फुल फॉर्म क्या होती है? यस, चलिए एलिमिनेट करिए एक एक कैरेक्टर। ई फॉर क्या होगा, इक्वलेंट होगा या इक्वेटेड होगा। एम फॉर क्या होगा, मनी होगा, मैनुअल होगा, मंथली होगा। I for instalment, I for eliminate करने की ज़रूरत ही नहीं है, आप एम और ई को पकड़िए। एम अगर आप चेक करोगे तो मनी या फिर मंथली या मैनुअल, तो मंथली होगा, मनी नहीं होगा। ऑप्शन चेक करिए, एक ही ऑप्शन है जिसमें मंथली लिखा है, वो ऑप्शन है डी। हम आप जाते ई एम आई यानी ऐसा पेमेंट जो फिक्स हो, हर मंथली ऐसी इंस्टॉलमेंट जो आपको पे करनी पड़ रही है। किसी, जब आप कोई, आ, कोई चीज़ फाइनेंस करते हो तो उसका क्या होता है, उसकी E M I, E M I आपकी जो इंस्टॉलमेंट है वो जाती है। तो ई एम आई का मतलब क्या, हर मंथली आप देते हैं, ठीक है। काफ़ी <clears throat> चले यस, आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। N E C I C S, N E C S stand for, N E C S stand for, N E C S क्या होगा? यस पकड़िए, मैंने जैसे बताया आप वैसे ही कोशिश करिए तो आपका क्वेश्चन इजी हो जाएगा। यस, सी फॉर क्या होगा, कॉमन या clear, clearing. Yes, N for national है, E for electronic, S for क्या होगा? यस आंसर करिए क्या होगा, N E C S. Yes yes, जितने भी लोग हैं जल्दी से कमेंट करिए। यस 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 यस, इसका आंसर आप कमेंट में बताइए, मैं आगे बढ़ता हूँ, ठीक है। चलिए तो एनी क्वेश्चन, किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट आया या फिर कोई ऐसा टॉपिक जो आपको लगता है, ठीक है, कि आपके डाउट कर रहा है, तो आप उसको भी कमेंट करना। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा है तो लेक्चर को लाइक करें। अगर आप लेक्चर की पीडीएफ चाहते हैं तो आप टेलीग्राम चैनल को, टेलीग्राम को चैनल को ज्वाइन करें और उसकी पीडीएफ है या फिर लेक्चर की लिंक है, आप दूसरे स्टूडेंट को भी शेयर करना। अगर जो स्टूडेंट चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है, लाइक करें। इसके अलावा एक बार फिर से बता दें, जो स्टूडेंट CPCT and SI की कंप्लीट तैयारी कर रहे हैं या फिर करना चाहते हैं, उनके लिए हमने पीडीएफ नोट्स और वीडियो लेक्चर दोनों तैयार किए हैं। अधिक जानकारी के लिए आप हमें WhatsApp कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, वेबसाइट विजिट कर सकते हैं W W dot B S academy dot in. इसके अलावा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक्स हैं वहां से भी आप हमें सीधा फॉलो कर सकते हैं। चलिए तो नेक्स्ट लेक्चर मिलेंगे नए क्वेश्चन के साथ, नए टॉपिक के साथ। Thank you.